गेंग्स्टर मुक्तार अंसारी की मौद पर SP मौव ने भी बयान दिया SP मौव ने कहा कि जैसे ही हमें मुक्तार अंसारी की मौद की सूचना मिली मौव पुलिस ने तुरंट संवेदन शील इलाकों में जवानों को तैनात कर दिया आज हम हाई अलर्ट पढ़ हैं क्योंकि शुक्रवार की नमाज भी पढ़ी जाएगी कुछ अफवाहे फैल रही है कि छेतर में कर्फ्यू लगा दिया गया है मौव में CRPC की धारा 144 पहले ही लागू कर दी गई है उन्होंने आगे कहा कि मैं सभी से शांती बनाए रखनी की अपील करता हूँ और अफवाहों पर विश्वास ना करने का आगरा करता हूँ अफवाह फैलाने वालों के खिलाफ करी कारवाई की जाएगी कल वो मुक्तार अंसार जीगा जो बांदा जेल में मौत होने का सूचना ताप हुई थी उसके बाद फुरंक मौव पूलिस ने संदेदम सी उता समझते हुए पुरा जिल्ले में जो भी संदेदम सी जहाए वहाँ पूलिस तैनात करके हम लोग सभी लोग अलेट में रहें आज वो सुक्रवार का नमाज भी इसलिए और अलेट है नो बज़े से और फॉर्स वहां तैनात करके जूटी करने के लिए सब को निर्वेश किया गया है और कुछ लोग का सोशल मीडिया का मत्यां से भी कुछ अफवा चल रहा है ता ही कर्फी लगी हुए ऐसा नहीं है 144 CRPC पहले से लागू है मैं आप लोग को मत्यां से अफ़ील करना चाह रहा हूं शांतिवस्ता बनाक्ते रखें कोई अफवा अफवा नया फैलाएं अगर कोई ऐसा करेंगे तो उनलों के लाब विदिक कारवाई भी कीजाए